तो पहला नोट आएगा D सिस्टर अगा, तो पहला नोट आएगा 5th नमबर स्ट्रिंग, 5th नमबर फ्रेट, and 4th नमबर फिंगर, means pinky finger, आपका होगा पहला नोट D. नेक्स नोट आएगा E, D का बाद आता है E, E note के लिए हम जाएगे, 4th नमबर स्ट्रिंग, 2nd नमबर फ्रेट, and 1st नमबर फिंगर, तो होगा आपका E. D मिल गया, E मिल गया, अभी होगा F, but क्योंकि ये D मेजर स्ट्रिंग है, F का प्रेट में होगा, F सब, तो आपका दिखे, फिंगर का पजिशन बन गया, 4th नमबर स्ट्रिंग, 4th नमबर फ्रेट, and 3rd नमबर, फिंगर, पहुए, F सब, G के लिए हम क्या करेंगे, 4th नमबर स्ट्रिंग, 7th नमबर फ्रेट, and 4th नमबर फिंगर, तो होगा, आपको चालूद मिल गया अभी, क्यां से बन से, B, E, A, G, और 4 नमबर बाकी है, तो नेक्स्ट नमबर आएगा आपका, A नमबर, A नमबर आएगा अपका, 3rd नमबर फ्रेट, then 2nd नमबर फ्रेट, and 1st नमबर फिंगर, means A, next note नमबर आएगा, B, similar scale में, मैंने आपको दिखाना तर B, open string means 2nd number string, but, यहाँ पर हम बजाएगे, 3rd number string, 4th number fret, नमबर फ्रेट नमबर फ्रेट नमबर फिंगर, B not, okay, तो B not आपका ठीक नीचे होगा, means, आपके string होगे 3rd, fret होगे 4th, फिंगर होगे 3rd, तो हमको अभी मिल गया, D, E, F, G, A, B, C, यहाँ पर C नीच बजाएगा, C का रिप्लेश में हम बजाएगे, C sub, C sub दिखे, 2nd number string, 2nd number fret, और फिंगर होगे, C sub, next, का नीचे होगे 5th, D, means, इस अपके D, or आपके D, होगे 5th, D, then complete होगे, 8 notes, 5th, फिंगर होगे, D, next होगे, D, then F sub, then again, D, कि इसे होगे, A, then B, C sub, then D, कि इसे होगे, D, E, F sub, G, A, B, C sub, D, descending again, D, C sub, then D, A, D, then F sub, E, D, continue, तो, Fulsposition आपको ऐसी बज़ाना है, कि इसे होगे, D, C sub, then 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 D, C sub, झाल झाल झाल